Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जनवरी के सेकेंड वीक के Current Affairs के बारे में, यानी कि 7 से लेकर के 14 जनवरी के जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको जानने चाहिए वो मैंने इस वीडियो में लगा रखा है। और बाकी के जो भी क्वेश्चंस होंगे, वैसे तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, लेकिन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो मैंने यहाँ पर रखा है। लेकिन और भी बहुत सारे सवाल हैं जो कि मैंने अपने नोट्स में लिख रखा है, वो आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन पे मंथ के एंड में, जैसे कि कल मैंने आपको दिसंबर का Current Affairs ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया है, राइट। तो इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए, जितने भी पॉइंट्स यहाँ पे आपको बताए जाएंगे, समझाए जाएंगे, उनको अच्छे से याद रखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। weekly current affairs है 7 से लेकर के 14 जनवरी 2024 के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो किसी को इग्नोर नहीं कर सकते, याद रखिएगा। सबसे पहला प्रश्न आता है कि पोइला वैशाख को किस राज्य ने अपना राज्य दिवस घोषित किया? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा Paschim Bengal, West Bengal is the right answer, Poila Baisakh, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आता है डोगरिया कोंध शॉल को हाल ही में जीआई टैग दिया गया, कहाँ पर? डोगरिया कोंध शॉल को जीआई टैग मिला है उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में। साथ ही साथ एक सिमलीपाई, सिमलीपाल जो चटनी है उसको भी जीआई टैग मिला है उड़ीसा में, इसको भी याद रखिएगा। साथ ही साथ मैं यहाँ पे ये भी बता दूं कि खजूरी गुड़ को भी जीआई टैग उड़ीसा के अंतर्गत दिया गया, खजूरी गुड़ को, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट आता है कि अर्टॉन कैपिटल संस्था द्वारा जारी, हाल ही में संस्था द्वारा जारी की गई है पासपोर्ट रैंकिंग में भारत का स्थान क्या है। ध्यान दीजिएगा, एक होता है अर्टॉन कैपिटल, एक होता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी करता है। तो एग्जाम्स में ज़्यादातर आपसे पूछा जाता है हेनले के बारे में, लेकिन मैंने यहाँ पे लिख रखा है ऑर्टॉन, और आगे मैं आपको बताता हूँ हेनले के बारे में भी। तो ऑर्टॉन कैपिटल संस्था के द्वारा पासपोर्ट रैंकिंग में भारत का जो स्थान है वो छाछठवां रैंक पर है। फर्स्ट रैंक इसमें यूएई को मिला है, second rank Germany, third rank मिला है स्पेन को। और साथ ही साथ अगर हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की बात करें तो भारत का स्थान 80 है, ठीक है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत का जो रैंक है वो 80 है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि कुवेंपु पुरस्कार 2023 किसको मिला? कुवेंपु पुरस्कार 2023 मिला है बांग्ला भाषा के लेखक हैं सिसेंद्रु मुखोपाध्याय। सिसेंद्रु मुखोपाध्याय नाम से ही आपको लग रहा होगा कि बंगाली टाइप का नाम है ये। तो सिसेंद्रु मुखोपाध्याय को कुवेंपु पुरस्कार 2023 दिया गया। रामायण वैक्स संग्रहालय कहाँ बनाया गया? रामायण वैक्स संग्रहालय आपका अयोध्या में बना है, अयोध्या में बना है, ठीक है। साथ ही साथ अयोध्या में बेसन के लड्डू को जीआई टैग दिया गया है, इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। अयोध्या में बेसन के लड्डू को जीआई टैग मिला हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट आते हैं why Bharat matters. Why Bharat matters पुस्तक के लेखक कौन है? तो विदेश मंत्री जो है एस जयशंकर, इनकी ये पुस्तक है वाई भारत मैटर्स। तो आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है हमारा कि प्रेरणा प्रोग्राम की शुरुआत किसने की है? प्रेरणा प्रोग्राम की शुरुआत की गई है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया।
नेक्स्ट आता है कि 2025 तक समूचे राज्य में के औद्योगिक विकास के लिए, यानी राज्य के जितने भी औद्योगिक हैं उनके विकास के लिए एक मेगा मास्टर प्लान तैयार किया गया। मेगा मास्टर प्लान नीति तैयार किया गया कहाँ पर? तो तेलंगाना के अंतर्गत, तेलंगाना के अंतर्गत, ठीक है। 2025 तक सभी राज्य के सभी औद्योगिक को विकास करने के लिए ये बनाया गया मास्टर प्लान। नेक्स्ट आता है कि भारत ने हाइड्रोजन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? हाइड्रोजन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए भारत ने गुयाना गणराज्य के साथ, गुयाना गणराज्य के साथ समझौता किया, इसको याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि सेबी के कार्यकारी निदेशक कौन बने? सेबी के कार्यकारी निदेशक बने हैं जी राम मोहन राव, जी राम मोहन राव। नीचे कमेंट करके बताइए कि सेबी की स्थापना कब हुई थी, आप लोग नीचे कमेंट करके बताएंगे। एडीबी आता है, एशियन डेवलपमेंट बैंक के कार्यकारी निदेशक हाल ही में किसको बनाया गया? तो देखिए नाम थोड़ा सा अजीब है, जैसे कि हम जानते हैं कि भारत एक विकासशील देश है, तो यहाँ पे जो इसके निर्देशक बनाए गए उनका नाम ही है श्री विकासशील, ठीक है, श्री विकासशील। नेक्स्ट आता है कि Krishna Godavari basin deep sea project, यानी बंगाल की खाड़ी में Krishna Godavari basin deep sea project का संचालन कौन सी संस्था कर रही है? तो ये ओएनजीसी संस्था के द्वारा, ओएनजीसी संस्था के द्वारा किया जा रहा है। पेंगोलिन संरक्षण परियोजना की शुरुआत कहाँ पर की गई है? पेंगोलिन संरक्षण परियोजना की शुरुआत मध्य प्रदेश में किया गया। ये बहुत अच्छा सवाल रहेगा, इसको याद रखिएगा, पेंगोलिन, ठीक है, पेंगोलिन संरक्षण परियोजना। नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला? तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है ओपेनहाइमर को, जिसके जो निर्देशक थे उनका नाम क्या है? क्रिस्टोफर नोलन। और आपको पता है क्रिस्टोफर नोलन की जो मूवीज़ होती है वो अपने आप में एक आउटस्टैंडिंग लेवल पे होता है, तो ये बहुत अच्छा है और इनको ये पुरस्कार मिला गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड ओपेनहाइमर को मिला है, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट, पर्पल महोत्सव जो है, अंतर्राष्ट्रीय पर्पल महोत्सव गोवा के अंतर्गत हमेशा मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, तो ये गोवा आपको याद रखना है। हाल ही में भारत सरकार के द्वारा भारत पार्क कहाँ बनाया जाएगा, किस देश में बनाया जाएगा? भारत सरकार के द्वारा भारत पार्क बनाया जाएगा यूएई में, संयुक्त राज्य अमीरात में बनाया जाएगा। नेक्स्ट सवाल ये आता है कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसको दिया गया? तो इस वर्ष दो लोगों को मिला है, दो लोगों को दिया गया, जिसमें आपको पहले नाम याद रखना है जो कि चिराग शेट्टी और दूसरा है सात्विक साईराज, जो कि दोनों बैडमिंटन से संबंध रखते हैं, दोनों प्लेयर याद रखिएगा, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज, दो लोगों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया। इसके अलावा अर्जुन पुरस्कार भी वितरण किया जा चुका, तो अर्जुन अवार्ड टोटल 26 लोगों को दिया है, जिसमें क्रिकेट की तो अगर बात करें तो मोहम्मद शमी, ये नाम याद रखिएगा। वैसे आप सभी को पता होगा नाम याद रखने की इसमें ज़रूरत तो नहीं है, मोहम्मद शमी ने क्या कमाल किया। नेक्स्ट है रतले हाइड्रो पावर जो प्लांट है, ध्यान दीजिएगा कि रतले हाइड्रो पावर प्लांट ये एक्चुअली चर्चा में इसलिए है क्योंकि जम्मू कश्मीर से राजस्थान जो है वो 850 मेगावाट बिजली खरीदने की बात कही है। तो ये जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ ज़िले में पड़ता है चिनाब नदी पर, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है Ratle hydro power plant Jammu Kashmir के किश्तवाड़ ज़िले में चिनाब नदी पर ये पड़ता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्रांस के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने? फ्रांस के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं गैब्रियल अटल। गैब्रियल अटल, ये नाम याद रखना है, गैब्रियल अटल। सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव, सत्ताईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो कि ये आपका नासिक में, ठीक है, नासिक में होगा। और मैं आपको बता दूं कि ये 12 जनवरी को आयोजन किया गया था, जो कि हम ये कह सकते हैं राष्ट्रीय युवा महोत्सव किसके उपलक्ष्य मनाते हैं, तो स्वामी विवेकानंद की जयंती के रूप में मनाया जाता है। तो ये नासिक में इस बार मनाया गया। अगला पॉइंट आता है कि फ्रांज बेकनबाउर, फ्रांज बेकनबाउर जिनका हाल ही में निधन हो गया, 78 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। और ये काफ़ी फेमस फुटबॉलर थे जो कि जर्मनी से संबंध रखते थे। कहाँ से? तो जर्मनी से ये बिलोंग करते थे। तो मैं यहाँ पे नोट डाउन कर देता हूँ जर्मनी, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि आईआईटी मद्रास किस पड़ोसी देश में अपना नया कैंपस खोलेगा? तो हमने पिछले साल देखा था नवंबर 2023 में आईआईटी मद्रास ने अपना कैंपस भारत के बाहर पहला तंजानिया में खोला और अब यहाँ पे भारत के पड़ोसी देश श्रीलंका में, ध्यान दीजिएगा कि श्रीलंका में आईआईटी मद्रास अपना नया कैंपस खोलने की बात कर रहा है, ठीक है। अगला पॉइंट आता है मिशन ओवेजोन 3 को किसने लॉन्च किया? मिशन ओवेजोन 3 को स्वीडन ने स्पेस एक्स के साथ मिलकर के इसको लॉन्च किया है। मिशन ओवेजोन अमेरिका के फ्लोरिडा से इसको लॉन्च किया गया, इंपॉर्टेंट है। खजूरी गुड़ को जीआई टैग उड़ीसा में दिया गया। चक्रवात अल्वारो, चक्रवात अल्वारो हाल ही में हिंद महासागर में आया हुआ, हिंद महासागर में आया हुआ तो मेडागास्कर सबसे ज़्यादा इससे प्रभावित हुआ। तो अल्वारो याद रखिएगा कहाँ पर आया और प्रभावित कौन हुआ, तो चक्रवात अल्वारो हिंद महासागर में मेडागास्कर इससे प्रभावित हुआ था। नेक्स्ट आता है कि हाल ही में कितने सांसदों को संसद रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया? संसद रत्न अवार्ड मिला है 5 लोगों को। कितने लोगों को? 5 लोगों को दिया गया। नेक्स्ट आता है कि भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 जिसका नौवां संस्करण हाल ही में संपन्न हुआ, ये आपका हरियाणा के फरीदाबाद में, ठीक है। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 ये फरीदाबाद में संपन्न हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखना अच्छे से।
विश्व के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट का खिताब हाल ही में किसको मिला? विश्व के सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट का खिताब सिंगापुर की चांगी एयरपोर्ट को दिया गया, सिंगापुर के चांगी एयरपोर्ट को दिया गया है। तो स्टैटिक्स में भी आपसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा चांगी एयरपोर्ट किस देश में स्थित है, तो ये आपका सिंगापुर में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है कि सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार, 1 लाख की श्रेणी में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार इंदौर और सूरत को दिया गया और इंदौर लगातार 7वीं बार टॉप किया है। ठीक है, तो लगातार 7वीं बार टॉप किया इंदौर और सूरत जो है सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार दिया गया। अगर आपसे पूछे कि सबसे स्वच्छ राज्य का पुरस्कार किसको मिला, तो वो आपका मध्य प्रदेश, सॉरी वो आपका, अ, महाराष्ट्र होगा। सेकेंड रैंक पे मध्य प्रदेश है। ठीक है, फर्स्ट रैंक पे महाराष्ट्र, सेकेंड रैंक पे मध्य प्रदेश है। राइट फ्रेंड्स, और अगर आपसे पूछे कि गंगा किनारे सबसे अच्छा स-, सबसे स्वच्छ शहर किसको मिला, तो वाराणसी और प्रयागराज, वाराणसी और प्रयागराज, ये याद रखना। नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका, बिम्स्टेक के पहले भारतीय महासचिव कौन बने हैं? बिम्स्टेक के पहले भारतीय महासचिव बने हैं इंद्रमणि पांडे। इंद्रमणि पांडे। देखिए जितने भी प्रश्न आपको यहाँ पे बताए जा रहे हैं उनको तो याद रखना है, साथ ही साथ इसके अलावा आपको नोट्स में और भी सारे सवाल मिलेंगे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, उनको आपको याद रखना है। लेकिन ये कंपलसरी है, इनको अच्छे से याद रखें माइंड में, क्योंकि क्वेश्चंस डेफिनेटली बनेंगे तो सबसे पहले यहाँ से बनेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट आता है कि हाल ही में दृष्टि 10 स्टारलाइन ड्रोन का अनावरण किया गया कहाँ पर? दृष्टि 10 स्टारलाइन ड्रोन का अनावरण किया गया हैदराबाद के अंतर्गत, हैदराबाद के अंतर्गत। तो जितने भी आपको बताया गया इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से सभी को याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है हमारा डार्क स्काई पार्क का खिताब किसको मिला? डार्क स्काई पार्क का खिताब किस टाइगर रिजर्व को दिया गया? तो महाराष्ट्र के पेंच टाइगर रिजर्व को ये खिताब मिला है। डार्क स्काई पार्क का खिताब पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र को दिया गया। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। महाराष्ट्र से याद आ रहा है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के सबसे लंबे समुद्री ब्रिज अटल सेतु, अटल सेतु का अनावरण किया, जो कि महाराष्ट्र के मुंबई में ये विश्व का 12वां सबसे लंबा समुद्री पुल बना है। इसको ध्यान में रखेंगे। आइंस्टाइन प्रोब लॉन्च किया गया। हाल ही में आइंस्टाइन प्रोब को किस देश ने लॉन्च किया? तो इसको चीन ने लॉन्च किया। अच्छी बात है कि चीन ने अपने, अपने वो आलतू फालतू नाम को ना यूज़ करते हुए अच्छे साइंटिस्ट आइंस्टाइन के नाम पर ये लॉन्च किया गया। ठीक है, आइंस्टाइन प्रोब को चीन ने लॉन्च किया और इसमें क्या होगा कि ब्रह्मांड में जो, आ, रहस्यमयी जो क्षणिक घटनाएं होती हैं उनका अध्ययन करने के लिए चीन ने इसको लॉन्च किया है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसका जो आप प्रोब को देखोगे ना, जो सैटेलाइट है वो कमल के फूल की तरह है, मतलब पिक्चर में आप देखोगे तो लगेगा कमल खुला हुआ खिलता हुआ कमल का फूल है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि दिव्य कला मेला, दिव्य कला मेला 2024 ये नागपुर में आयोजन किया जाएगा। नागपुर में हाइड्रोजन वैली इनोवेशन हब स्थापित करेगी, हाइड्रोजन वैली इनोवेशन हब स्थापित करेगी। तमिलनाडु में इसकी स्थापना होगी। हुंडई और यानी हुंडई और आईआईटी मद्रास दोनों मिलकर के इसकी स्थापना तमिलनाडु में करेंगे, hydrogen valley innovation hub. Next point आता है संभव। संभव हाल ही में लॉन्च किया गया। संभव है क्या? तो देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, संभव का मतलब है सिक्योर, एस का मतलब सिक्योर, ए से आर्मी, एम से आपका हो जाता है mobile, secure army mobile, B H A Bharat और वी से आ जाता है वर्जन, यानी कि सम, secure army mobile Bharat version को हाल ही में किसने लॉन्च किया? तो इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया। किसने? इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया। ये इंपॉर्टेंट रहेगा। हो सकता है कि आपसे घुमा करके पूछ ले कि बताइए कि एम का मतलब क्या है, ए का मतलब क्या है, तो ए से आर्मी, ठीक है, ए से आर्मी। नेक्स्ट पॉइंट आता है यक्षगान मेला, जो कि आपको पता होगा ये कर्नाटक में लगता है। महाभारत और तमिलनाडु, तमिलनाडु बीच में क्यों जा रहा हूँ, यक्षगान मेला कर्नाटक में लगता है, महाभारत और रामायण, ठीक है, महाभारत और रामायण की थीम पर ये जो कि आधारित होता है, यक्षगान मेला कर्नाटक में लगता है, ठीक है। तो देखिए उम्मीद है कि ये आपको आज का ये सेशन अच्छा लगा होगा। बहुत ही छोटा सा वीडियो है लेकिन बहुत ही अच्छे अच्छे सवाल हैं, तो इनको आप अच्छे से याद रखिए। weekly current affairs है, तो कोशिश रहेगी कि इसी तरह से आगे कंटिन्यू करें, लेकिन आप लोग का सपोर्ट चाहिए तब हम आगे बढ़ सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.